आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि PID infection या बच्चे दाने में किसी भी तरीका infection है PCOD infection या pregnancy नहीं ठहर रही है बच्चे नहीं हो रहे हैं तो उसमें बहुत ही यूज होने वाला injection इसका नाम की बारे में थोड़ा जानकरी चाहेंगे तो जो हमारा injection है इसका नाम है प्लेशिंट ट्रेक्स इंजेक्षिन और अगर इसकी बात करें क्या इसके कितनी MRP होती है तो MRP की बात करें तो सबसे पहले इसकी जो MRP है एक शुबारा रुपे MRP है और ये आपको हर medical store पे मिल जाता है अब कुछ महिलाओं में क्या होता है कि साधी के बाद जब 2-4 महीने हो जाते हैं 1-2-3 मंत तो माइंड वे तरह-तरह के सवाल आते हैं कि की प्रेग्नेंशी के उनुए इठार रही है या एयरली प्रेग्नेंशी आती है या एक दो दिन चलने के बाद में ब्लेडिंग होने लगती है तो उस समय इस injection का इस्तमाल किये जाता है और यह भी बताएंगे कैसे किये जाता है तो जो इन्फेक्शन को ये खतम करता है और और अबरी को होती अच्छे तरीके से ये किलीन करता है अब इस पर साफ साफ लिखा हुआ भी है HIV एंटीबोडी फिरी, HCV एंटीबोडी फिरी, Hepatitis B, Surface Antigen-Free तो इस पर ये साफ साफ लिखा हुआ है आप देख सकते हैं तो ये इन्जेक्शन बहुत ही लाबदायक होता है महिलाओ के लिए और ये बोडी में जाने के बाद में इन्फेक्शन को खतम करता है तो अगर आप भी Ultrasound कराते कराते ठक गए हैं और Ultrasound में आपके PID की प्रोब्लम नहीं जाती है या PCOD की इन्फेक्शन आती है तो उस समय ये इस्तमाल किये जाता है और ये 5 से 7 इन्जेक्शन का कोर्स होता है जो महिलाओ को एक दिन छोड़के लगता है जिसको कहते हैं हम तीसरे दिन अगर इसकी कमपनी की बात करें तो ये एलवर्ड देविट कमपनी का होता है और ये आपको हर मेडिकल इस्टोर पे मिल जाता है और MRP इसकी जो हमने आपको बताई 112 रूपे की MRP होती है तो ज़्यादतर जो गाइनों की डॉक्टर होती है वो इसी का इस्तमाल करती है तो आज की वीडियो में हमने आपको बता है प्लेस इंट्रेक्स इंजेक्शन की संपूर जानकारी क्या इसका यूज होता है और कभी ये इस्तमाल किया जाता है तो आगे भी इसी तरह की वीडियो के देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर सब्क्राइब करना नहीं भूले मैं आपका दोस्ट डॉक्टर मुहमद आदी मित्ते अगली नई वीडियो में